नमस्कार, HDV News पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। नारी शक्ति वंदन अधिनियम या फिर यूं कहा जाए अ, महिला आरक्षण बिल लोकसभा में जो पेश किया गया, ऐतिहासिक दिन रहा है यहां पर, क्योंकि एक तरफा यहां पर जो वोटिंग हुई, जो वोटिंग ली गई आईज और नोज में, इस बिल के समर्थन में लोकसभा के अंदर चार सौ चौवन जो है यहां पर समर्थन में वोट पड़े और विपक्ष में केवल दो वोट पड़े, डबल डिजिट में भी नहीं पहुंच पाए। तो आप देख सकते हैं कितना जमीन आसमान का फर्क जो है यहां पर पड़ा और इसको कहीं ना कहीं कूटनीतिक जीत जो है माना जा रहा है केंद्र सरकार का, जहां एक तरफा पूरा विपक्ष भी जो है वो इस बिल के समर्थन में आया। लगातार पिछले नौ सालों से हर एक बिल का विरोध करने वाला वो विपक्ष, हर एक सरकार के कदम पर सरकार को अपोज करने वाला वो विपक्ष, जहां पर देश जो है एकजुट होकर खड़ा है, उस समय भी सरकार के विरोध में खड़े होने वाला विपक्ष, विदेश में जाकर के भारत को लेकर के तमाम सवाल उठाने वाला वो विपक्ष, विदेश में जाकर के राहुल गांधी जो लगातार भारत के लोकतंत्र को लेकर के सवाल उठाने वाला वो विपक्ष आज नतमस्तक कहीं ना कहीं नजर आया केंद्र सरकार के सामने। लोकसभा में जब चर्चा की गई और कहीं ना कहीं समर्थन जो है हर एक पार्टी का मिला, केवल एक पार्टी को छोड़ करके जिसका नाम है A I M I M, all India Majlis Ittehadul Muslimeen, Asaduddin Owaisi की पार्टी, उनकी तरफ से और उनके एक और सांसद जो लोकसभा में मौजूद हैं इस पार्टी के, केवल इन दोनों का जो वोट है वो नोज में पड़ा। एक तरफ बड़ी-बड़ी बातें करने वाले ये असदुद्दीन Owaisi जो लगातार आकर के बड़े-बड़े व्याख्यान करते हैं, लीगल चीजें समझाने का प्रयास करते हैं, हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन आज जब महिलाओं को यहां पर सम्मान दिया जा रहा है, इस रिजर्वेशन बिल की अगर बात की जाए, सत्ताईस सालों से पूरा देश इस बिल का इंतजार कर रहा था और अब जब सभी एक तरफा इस बिल के समर्थन में आगे, पूरा विपक्ष जो है इस बिल के समर्थन में आ खड़ा हुआ, लेकिन इस बीच ये ए I am I am जो है वो इसके विपक्ष में खड़ी रही। आज ना ही केवल तेलंगाना की जनता बल्कि पूरे देश की जनता को ये देखना चाहिए, क्योंकि ए I am I am जो है वो हर जगह जाकर के चुनाव लड़ रही है और बड़ी-बड़ी बातें कर रही है। थर्ड फ्रंट की बात हाल ही में जो है यहां पर कही गई है ए I am I am की तरफ से, लेकिन महिलाओं के सम्मान में जो ये बिल लाया गया इसको इन्होंने अपोज करने का काम किया है। एक तरफ यहां केवल आकर के बड़े-बड़े ढकोसले देना और दूसरी तरफ सच्चाई ये है कि क्या महिलाओं को जो है सम्मान दिया जा रहा है, आज इसके समर्थन में क्यों नहीं खड़े हो पाए ये दो लोग। बहरहाल इसी बीच केंद्र सरकार की एक बड़ी जीत, क्योंकि एक लंबे अरसे बाद ऐसा देखा गया है जब आईज में 454 वोट पड़े हो और नोज में केवल दो वोट पड़े हो।
राज्यसभा में भी ऐसी स्थिति देखने को मिलेगी, लेकिन लोकसभा से एक ऐतिहासिक पल, ऐतिहासिक समय जो है ये चल रहा है इस महिला आरक्षण बिल को लेकर के, जो सात घंटे से ज्यादा यहां पर चर्चा हुई लोकसभा के अंदर, उसके बाद राज्यसभा में भी इसको लेकर के जो है चर्चा हुई। लेकिन इसी बीच समझने का यहां पर विषय यह भी है कि लगातार यहां पर congress party की तरफ से समर्थन तो किया जा रहा है, लेकिन तमाम बातें गिनाई जा रही हैं। sonia gandhi आकर के कह रही है मेरे जीवन साथी राजीव गांधी का सपना था, Rahul gandhi तमाम बातें कह रहे हैं, फिर उसमें ओबीसी का फैक्टर यहां पर जोड़ा जा रहा है, उसको लेकर भी जेपी नड्डा ने यहां पर जवाब दिया है। लेकिन आपको बता दें, जब गृह मंत्री अमित शाह बोल रहे थे उस समय क्यों बाग खड़े हुए? ये लगातार जब सरकार की तरफ से यहां पर आ, कुछ ना कुछ रिप्लाई दिया जाता है, इस तमाम बिलों को लेकर के चर्चा की जाती है, उस समय क्यों ये विपक्षी बाग खड़े होते हैं, क्यों ये जो है सामना नहीं कर सकते, क्यों वहां से निकल जाते हैं? यही देखा गया था अविश्वास प्रस्ताव के समय भी। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए तो यहां पर जैसे ही ये बिल जो है वो लोकसभा से पास हुआ, आपको बता दें पहले जो 2010 की यहां पर तमाम बातें की जा रही हैं कि 2010 में हम लाए, congress party कह रही है राज्यसभा से हमने पास करा दिया था, लोकसभा से क्यों पास नहीं करवा पाए थे? लोकसभा से अगर आप पास कराते तो बिल्कुल ये Congress राज में होता, Congress सरकार में होता और इसका पूरा क्रेडिट आपको मिलता। लेकिन क्योंकि आप बिल को पास नहीं करा पाए तो ये आपका बिल नहीं कहा जा सकता। और ये जो बातें कही गई, देखिए कैसे जो है झूठ परोसा जाता है। यहां पर भी कहा जा रहा है कि ये हमारा ही बिल है जो चला आ रहा है। जब सरकार बदल गई, जब यूपीए टू की सरकार जो है सत्ता में ना आ पाई, उसी समय इसकी जो है रेलेवेंस खत्म हो जाती है। जब बिल जो है पास नहीं हो पाया लोकसभा से, उसी समय उसकी रेलेवेंस खत्म हो गई। अब ये नए तरीके से बिल को जो है इंट्रोड्यूस किया गया। बहुत सारे सांसदों को आपने सुना होगा कह रहे थे विपक्ष के कि नौ साल क्यों लगा दिए, इतना समय क्यों लगा दिया 2014 के बाद। लेकिन पिछले नौ सालों में एक बार भी आपने नहीं सुना होगा कि इन्होंने कहा हो कि महिला आरक्षण दिया जाए यहां पर लोकसभा और विधानसभा के अंदर। उस समय ये सभी गायब थे। लेकिन आज जब केंद्र सरकार ने विशेष सत्र बुलाया संसद का और बुला करके यहां पर महिलाओं को सम्मान देने की बात कही, तो आगे आपने जो है यहां पर डोल उठा करके कि नौ सालों में क्यों नहीं लाया गया। क्या आप इस बात का जवाब देंगे? जब से देश आजाद हुआ उसके बाद आप क्यों नहीं इस बिल को पास करवा पाए? लेकिन आज ये केंद्र सरकार का दृढ़ संकल्प है और कहीं ना कहीं उनकी कूटनीतिक जीत है कि आप भी उसमें शामिल हुए, आपने भी उनको समर्थन किया। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए, Congress सांसद Rahul gandhi ने केंद्र सरकार के सचिव पद पर तैनात अफसरों में अन्य पिछड़ा वर्ग के अफसरों की तैनाती नहीं होने का सवाल उठाया। Rahul gandhi जी, आप इस बात का जवाब देंगे? एनालिसिस आप आज कर रहे हैं और ये जो पदों पर तैनात हैं ये कोई आधे एक साल पहले तैनात नहीं हुए इन पदों पर, पिछले कई सालों से अपनी सेवाएं दे रहे हैं और सबसे ज्यादा समय तक तो Congress ने जो है इस देश पर राज किया है, लेकिन अपनी पार्टी से सवाल नहीं उठाएंगे। बहरहाल वो लगातार यही चीज करते हैं, पूरा देश जो है वो देखता है।
सत्ताईस साल बाद जो है अभी 19 सितंबर 2023 को लोकसभा में जो है इसको रखा गया। दो दिन तक जो है इसमें लंबी बहस चली, अभी राज्यसभा में जो है इसको लेकर बहस चल रही है। असदुद्दीन Owaisi ने विपक्ष में वोट दिया और उन्हीं की पार्टी के सांसद इम्तियाज जलील ने जो है यहाँ पर विपक्ष में वोट दिया। बहरहाल इसी बीच अगर बात की जाए, ममता बनर्जी भी इस बिल के स्वागत में नजर आई, सभी विपक्षी दल जो है वो इस बिल के स्वागत में नजर आए और लोकसभा में संविधान का 128वां संशोधन विधेयक 2023 जो है पारित होने पर खुशी हुई है। प्रधानमंत्री narendra modi ने जो है इसके बाद ट्वीट किया और अभूतपूर्व समर्थन के लिए जो है यहाँ पर खुशी जताई और सभी का धन्यवाद भी दिया, सभी पार्टियों का जिन्होंने इस विधेयक के समर्थन में मतदान किया। बहरहाल इसी बीच अमित शाह की अगर बात की जाए तो उन्होंने महिला आरक्षण कानून तुरंत लागू नहीं करने के आरोप पर जो है यहाँ पर संवैधानिक प्रावधानों का हवाला दिया और देते हुए सभी दलों से कहा कि महिला आरक्षण बिल के समर्थन की अपील की और कहा कि बिना जनगणना और बिना परिसीमन के, यानी कि बिना डिलिमिटेशन प्रोसेस के और बिना यहाँ पर जब तक सेंसिस नहीं किए जाते तब तक किसी सीट को रिजर्व करना संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो 33% रिजर्वेशन और ये आ, जो उन्होंने बात कही ये सभी लोग जानते भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनको अपनी Politics भी इसी बीच चलानी है, नहीं तो लोग कैसे जो है यहाँ पर उनके समर्थन में खड़े होंगे। तो इसीलिए जो यहाँ पर प्रावधानों का हवाला दिया गृहमंत्री अमित शाह ने कि जब तक हमें ये नहीं पता लगेगा कौन सी ऐसी सीटें हैं जहां पर ज्यादा जो है महिलाएं ज्यादा संख्या में हैं, उनको वहां से ज्यादा जो है रिजर्वेशन मिलना चाहिए, इसीलिए ये प्रोसेस जो है अभी पॉसिबल नहीं है। और ये Congress भी जानती है, तमाम दल भी जानते हैं कि कोई भी ऐसे जब बड़े बदलाव किए जाते हैं, बड़े व्यापक बदलाव किए जाते हैं जो दशकों ही नहीं सदियों में एक आधी बार देखने को मिलते हैं, तो उसको लागू करने में समय लगता है। आप भी जब घर बनाते हैं तो वो घर एक दिन में नहीं बन जाता, उसके लिए पहले जो है नक्शा बनाते हैं, सामान मंगाते हैं, सामान के बारे में बात करते हैं और फिर जाके कुछ सालों में बनता है। और ये रातों रात जो है शुरू होने वाला प्रोसेस नहीं है, इसमें जो है समय लगेगा और ये सब जानते हैं। बहरहाल अमित शाह ने ये भी संकेत दिए कि प्रक्रिया पूरी होने में इतना समय लगेगा कि कानून जो है वो दो हज़ार उनतीस से पहले लागू नहीं हो पाएगा और ये सब जानते भी हैं, चाहे महिला आरक्षण की बात हो, चाहे यहां पर बात हो वन नेशन वन इलेक्शन की, अभी क्योंकि पहली बैठक उसकी होगी और लगातार बैठकों का दौर जो है वो जारी चलता रहेगा, फिर लोगों से राय मांगी जाएगी। तो ये सब जो तैयारी चल रही है दो हज़ार उनतीस में जाकर के जो है आपको ये इंप्लीमेंट होता दिखे। आप यहां पर ये समझ सकते हैं कि कितनी जो है दूरदृष्टि यहां पर सरकार की आपको नजर आएगी। लेकिन इस बाबत लगातार आपने सुने होंगे कमेंट्स, लगातार पक्ष के, विपक्ष के, और जिस प्रकार से कल अमित शाह दहाड़े और उनका सामना नहीं कर पाए बाकी वहां पर जो विपक्ष के सांसद मौजूद थे वो भी सबने देखा और वो वीडियोस भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। बहरहाल अब इस ऐतिहासिक फैसले को आप कैसे देखते हैं? ये जो चार सौ चौवन आईज में और नोज में दो वोट पड़े लोकसभा के अंदर नारी शक्ति वंदन अधिनियम 2023 को लेकर के, अब इस पर आपकी क्या राय है? और इस महिला आरक्षण को लेकर के देश भर में देख रहे हैं कि महिलाओं में ही नहीं पुरुषों में भी वो खुशी का माहौल है, वो भी इस चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं। अब इस बाबत आपकी जो भी राय हो आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। उससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे HDV News के साथ। धन्यवाद।